हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत। आज के खास वीडियो में मुंह संबंधी, जीभ संबंधी यानी मुंह के अंदर में यदि आपको किसी भी तरह का ऊंड हो गया है, घाव हो गया है, मस्से जैसे आपको उसमें देखने में आपको आता है, यानी जीभ में यदि आपका घाव ठीक नहीं हो रहा है और वो मस्से जैसे आप जिसे वाट्स करते हैं, वाट्स तो नहीं है लेकिन कोई कोई इसे कैंसर का रूप समझ लेता है। खैर, हम वहाँ पर नहीं जाएंगे कि क्या उसे कहा जाता है। होम्योपैथ में सिम्टम पर आधारित चिकित्सा होता है और एलोपैथ में बायोप्सी यानी कैंसर की जांच होने के बाद ही आपका ट्रीटमेंट होगा। मुंह के एरिया में कैंसर होने से बहुत घातक होता है और इसमें बहुत ही भयंकर पीड़ा होता है। यदि मुंह के अंदर में यानी अंदर में जीभ पर अगर आपको किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, घाव है, मस्से जैसा घाव हो सकता है, तरह तरह का आपको वहाँ पर आपको गिल्टी तो नहीं होता है लेकिन गिल्टी जैसा आपका उठा हुआ थोड़ा सा आपको दिखाई देगा। उसके मेडिकल के भाषा में आप समझ नहीं पाएंगे, लेकिन आम नागरिक के लिए हम कह रहे हैं कि मस्से जैसा घाव, मस्से जैसा घाव यदि आपको हो गया है तो कंडुरेंगो आपको होम्योपैथिक दवा बेहतरीन काम करता है। कंडुरेंगो चिकित्सा जगत की चर्चित दवा है, खास करके कैंसर के लिए। यदि आपको मुंह में कहीं भी कैंसर की जैसा लक्षण दिखाई देता है या घाव आपका ठीक नहीं होता है या आपको माउथ अल्सर है किसी भी तरह का और बहुत पुराना अल्सर हो गया है तो आपको ये कंडुरेंगो दवा है बहुत ही बेहतरीन काम करता है। एक कप पानी में 10 बूंद दिन में 3 बार लेकर आपको देखनी चाहिए। इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इसे लेने में आपको संकोच नहीं करनी चाहिए। यह फ़ायदा नहीं करता है तो आपको घाटा भी नहीं करेगा और कैंसर यदि आपको आगे बढ़ रहा होगा तो रोकने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। और भयानक से भयानक कैंसर के दर्द में यानी मुंह में यदि कैंसर हो गया है, नहीं भी हुआ है, दोनों कंडीशन में आपका यह दवा बेहतरीन काम करता है। किसी भी मेडिकल स्टोर पर किसी भी डॉक्टर के सलाह से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। या मुंह संबंधी या मुंह में किसी भी तरह का आपको मस्से जैसा वाह जैसा उठा उठा कोई भी घाव हो, इन्फेक्शन हो, तो यदि आपको सलाह की ज़रूरत है तो हमारा WhatsApp number nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथिक दवा के लगातार सेवन से ऐसे बीमारी को बिल्कुल समाप्त किया जा सकता है। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने एक बच्चे का हमने दिखाया था, एक साल तक लगा था, लेकिन उसका बीमारी बिल्कुल जड़ मूल से चला गया। यदि आप पान, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट कोई भी खाते पीते हो तो छोड़ देते बेहतर है। ज़्यादा मसाला, फास्ट फूड, बाजार का सामान यदि खाते हैं वो भी आपको छोड़ देनी चाहिए और फल पर डिपेंड रहनी चाहिए। आपको काजू, किशमिश, संतरा, आंवला ये सारी चीज़ का प्रयोग करनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा शाकाहारी खाना का प्रयोग करें और बाजारू भोजन से बचे रहें और हेल्दी शाकाहारी शुद्ध लें, ताज़ा फल सब्जी का प्रयोग करें और इसमें किसी भी तरह का चाट मसाला बाजार के सामान से आपको बचनी चाहिए। और फल के साथ साथ यदि होम्योपैथिक दवा कंडुरेंगो का आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका बीमारी बिल्कुल जड़ मूल से चला जाएगा। हमको हमें बहुत सारा मरीज देखने को मिला। शुरू में तो कठिन लगता था कि बीमारी कैसे ठीक होगा, लेकिन एक बालक का और एक जैसे ही ठीक हुआ, इसमें हम लोगों को मालूम चलने लगा कि इस बीमारी को कैसे ठीक किया जा सकता है। तो कंडुरेंगो महान दवा है, इसका प्रयोग करनी चाहिए किसी भी डॉक्टर के सलाह से। आप फिर एक बार स्क्रीन पर देख सकते हैं कंडुरेंगो, कंडुरेंगो आप इसका इस्तेमाल कीजिए। दस बूंद एक कप पानी में दिन में तीन बार आप लीजिए। किसी भी डॉक्टर के सलाह से आपका मुंह का जो भी प्रॉब्लम है, जीभ का, मुंह के यानी अंदर में आपको कोई भी इन्फेक्शन हो, घाव हो, फोड़ा हो, फुंसी हो, अल्सर हो, कुछ भी अपने भाषा में समझे। मेरे कहने का मतलब है कोई भी मुंह के अंदर में घाव ठीक नहीं होता है तो इस दवा का प्रयोग आप लोग कर सकते हैं। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। छोटा वीडियो है और जितने इसमें हम जानकारी देने की कोशिश किए हैं, ज़्यादा दवा बताने के बाद भी मरीज को आपको कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं, कौन दवा खाएं कौन दवा ना खाएं। इसलिए सटीक दवा आपको हमने कंडुरेंगो बता दिया और इस तरह से इसका सेवन आपको करनी चाहिए। इसे मैं आशा करता हूँ कि जीभ का कोई भी परेशानी हो, मुंह का कोई भी परेशानी हो, तो इसे आपको छुटकारा जरूर मिलनी चाहिए। इसी वाला सब विश्वास के साथ आपके लोकप्रिय यूट्यूब चैनल से हम इजाज़त लेते हैं। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।